हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और आ गया हूँ एक और नई वीडियो लेके, एक और नई मेडिसिन साथ में। मेरा नाम है दिनेश सैनी और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम इस टैबलेट का जिसका नाम है FCN 150। जानेंगे इस वीडियो में इसी टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी, किस यूज़ के लिए आती है, क्या केमिकल नेम है, क्या प्राइस है और क्या इसका सही डोज है और क्या साइड इफेक्ट है। तो बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में नीचे बेल आइकन भी आ रहा होगा उसको भी दबा लें ताकि अगले आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी। तो फ्रेंड्स, ये टैबलेट का नाम है FCN 150, जिसकी मैन्युफैक्चरिंग करती है इंटास कंपनी। और ये कुछ इस तरीके का इसका बॉक्स है। इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग करते हैं तो ये टैबलेट निकलती है। ये दो टैबलेट का पैक आता है और जिसकी MRP है 26 रुपये 45 पैसे। बात करें अगर इसकी केमिकल नेम की, तो इसके अंदर होता है fluconazole 150 mg। ये देख लीजिए, दिखाता हूँ मैं आपको, ये ऊपर लिखा हो fluconazole. और बात करें इसके यूज़ की, किन किन परेशानियों में ये जो टैबलेट है, ये जो केमिकल दिया जाता है। बेसिकली ये जो केमिकल है एंटी फंगल परेशानियों में दिया जाता है। एंटी फंगल में दाद हो गया, खाज हो गया, खुजली हो गई, मतलब कोई सा भी फंगस इन्फेक्शन आपको हो रहा हो, फंगल इन्फेक्शन हो रहा हो, उन सभी परेशानियों में इस केमिकल का जो है यूज़ किया जाता है। और ये दिया जाता है दाद में, खाज में, खुजली में, कोई कितना पुराना भी दाद हो रहा हो, खाज हो रहा हो, खुजली हो रही है, उसमें जो है ये केमिकल काम आता है। अब बात करते हैं इसकी डोज़ की, क्या इसका सही डोज़ है। तो अगर इसकी डोज़ की बात करें तो हर डॉक्टर अपने हिसाब से इसकी डोज़ जो रिकमेंड करता है। किसी को ज़्यादा परेशानी होती है, किसी को कम परेशानी होती है, तो उसी के हिसाब से इसका जो डोज़ है वो दिया जाता है। अगर इसकी नॉर्मल डोज़ की मैं बात करूँ तो इसकी जो नॉर्मल डोज़ है वो है one tablet once a week, मतलब वन टैबलेट वंस अ वीक, मतलब एक गोली जो है एक हफ्ते में दी जाती है। और जो और डोज आते हैं वो हफ्ते में दो बार भी दी जाती है। और कोई कोई जो डॉक्टर है वो इसको वंस अ डे चलाते हैं, वो दिन में एक बार डेली चलाते हैं, कम से कम 15 दिन या एक महीने तक। तो वो वेरी करता है कि कैसी परेशानी है, कैसा दाद है, कैसा इनका फंगल इन्फेक्शन है। और बात करें अगर इस केमिकल के साइड इफ़ेक्ट की, तो वो होता है आपको वोमिटिंग सा होना और हल्की आपको एलर्जी भी हो सकती है, क्या पता बढ़ जाए आपकी एलर्जी, कभी कभी होता है वैसे रियली केस में। और आपको गैस सी बन सकती है पेट में, और बस ज़्यादा कुछ तो इसके साइड इफेक्ट होते नहीं, बस यही साइड इफेक्ट हैं। सो बस ये था इस टैबलेट का रिव्यू। कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और आपके अगर कुछ सवाल हो इस केमिकल के रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में जाएं और मुझे कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा कि मैं उसका जवाब दूं। तो ठीक है, वीडियो का एंड करते हैं और मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।